आइए देखते हैं आपके बचे हुए दिन चवालीस दिनों की रणनीति क्या होनी चाहिए। आपने जो मेंस का डेट आया है सभी ने देख लिए हैं, तो आप तैयारी अभी चवालीस दिन में भी कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं इसको समझ लीजिए। देखिए, बहुत मुश्किल से आप लोगों की मेहनत रंग लाई है। जो ट्रोल चल रहा था, जिसमें सरकार का जिस मुद्दे पे बात करना चाहिए था नहीं कर रहे थे, फाइनली आपका मेंस का डेट क्लियर हो गया है। तो आपकी रणनीति आगे क्या होनी चाहिए? एग्ज़ाम तो अक्टूबर 18 अक्टूबर को प्रारंभ होने वाली है, मतलब आप लोगों के पास टोटल चवालीस दिन बचा है। तो तैयारी कैसे करें? देखिए दोस्तों, बहुत मुश्किल से प्रीलिम्स निकलती है, तो इसे ऐसे मत जाने दीजिए। एक शेड्यूल तैयार कीजिए जिससे आपका सातों पेपर तैयार हो जाए। समय पर नोट्स बनाना चाहिए था, सिनॉप्सिस बनाना चाहिए था, ये बात की बात है। ये समय अब निकल चुका है जिससे आप नोट्स बनाते या सिनॉप्सिस बनाते। तो आइए देख लीजिए कि आप अधिक से अधिक अंक कैसे ला सकते हैं। बेकार मत जाने दीजिएगा, बहुत मुश्किल से तो प्रीलिम्स निकलता है। तो सबसे पहले देख लीजिए, पहला पेपर है आपका 18 अक्टूबर को, जिसमें पहला है लैंग्वेज और दूसरा है एसे। सभी को पता है कि एक दिन में दो एग्ज़ाम होनी है। तो लैंग्वेज पेपर में आप, जिसके अंतर्गत हिंदी है, इंग्लिश है और छत्तीसगढ़ी भाषा है, तो इंग्लिश में आप सिनॉप्सिस और एंटोनिम्स, इसमें समय मत गंवाइएगा, इसको बिल्कुल भी छोड़ दीजिएगा। टेंस, नरेशंस और पार्ट ऑफ स्पीच, जिसको आप स्कूल टाइम पढ़ते थे, उसको एक सरसरी तौर पर भी अभी पढ़ लेंगे। हिंदी और छत्तीसगढ़ी जो भाषा है, इन दोनों में आप अधिक से अधिक अंक स्कोर कर सकते हैं, तो इन दोनों को ज़्यादा फोकस कीजिएगा। जो लैंग्वेज वाला पार्ट है सबसे ज़्यादा अंक यहीं से प्राप्त होते हैं, तो हिंदी को पूरा पढ़ लीजिएगा और छत्तीसगढ़ी भाषा, इन दोनों को पूरा पढ़ ही लीजिएगा। इंग्लिश में आप एंटोनिम सिनोनिम्स बिल्कुल छोड़ दीजिए। ऐसे वाले पार्ट में देख लीजिए कि ऐसे वाले में कौन-कौन सा आपको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं।
पहला देखेंगे आप भारत एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे में, तो सबसे पहले तो आपको कोविड नाइन्टीन, कोरोना वायरस, इनके बारे में आप जानकारी अधिक से अधिक प्राप्त कर लीजिए, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दूसरा इसी में आप देख लीजिए नई शिक्षा नीति, इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। सीईटी है और एनआरए है, इसके बारे में भी आप तैयारी कर लीजिएगा। केंद्र हो या राज्य हो, दोनों के लिए चौथा महत्वपूर्ण मुद्दे की बात करें तो बेरोजगारी की समस्या और निदान है, जिसका आप तैयारी कर लेंगे। ये जो चार टॉपिक हैं, अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के जो मुद्दे हैं, इनको अध्ययन कर ही लीजिएगा, एक बार पढ़ के चले जाइएगा। इससे संबंधित प्रश्न बिल्कुल पूछे जाएंगे क्योंकि अभी ये वर्तमान में मुद्दा था। इसके बाद देखेंगे छत्तीसगढ़ राज्य स्तर के मुद्दे में, तो पहला छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या और सरकार के क्या प्रयास किए जा रहे हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या और सरकार के क्या प्रयास किए जा रहे हैं, इसको तैयारी कर लीजिएगा। गोधन न्याय योजना, ये तो महत्वपूर्ण है, इसमें भी आप तैयार कर लीजिएगा। तीसरा था आपके लिए श्री राम वनगमन पथ। ये जो मुद्दा तीनों हैं छत्तीसगढ़ के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ऐसे में इन जितने बातों का मैं उल्लेख किया हूँ, जितना टॉपिक बताया हूँ, यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म है कि पूछे जाएंगे। इसके अलावा भी आप जो पढ़ रहे पढ़े हैं अभी तक पिछले कुछ दिनों में, उसको रिवाइज कर लीजिएगा, लेकिन ये जो टॉपिक है वो छूटना नहीं चाहिए। अगला देख लीजिए पेपर थर्ड है। तो पेपर थर्ड में आपका तीन पार्ट है, भारत का इतिहास है, संविधान है, लोक प्रशासन है और छत्तीसगढ़ का इतिहास है। तो आप सबसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं भारत का इतिहास और छत्तीसगढ़ के इतिहास से। इसमें आप जो प्रीलिम्स में पढ़े हैं उनको एक सरसरी तौर पर बिल्कुल पढ़ लीजिएगा, क्योंकि फैक्ट चीज़ों को आपको मेंस में लिखना है। इससे क्या है, संविधान कहाँ से क्वेश्चन आएगा नहीं पता है, लेकिन आपको भाग वन से भाग पाँच तक यहाँ पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको अभी छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग, जिसमें अनुच्छेद जो सत्रह है, इसके बारे में देख लीजिएगा। और आप लोक प्रशासन, इसमें देख लीजिएगा जो सरकार जो प्रयास किए जाते हैं उनके बारे में लोक प्रशासन पढ़ना है तो तो संविधान एवं लोक प्रशासन पे फोकस कम कीजिएगा, आपका फोकस ज़्यादा होना चाहिए भारत का इतिहास और छत्तीसगढ़ का इतिहास पे, क्योंकि चवालीस दिन बचे हैं तो शेड्यूल के साथ तैयारी कीजिएगा, निश्चित ही मेंस अच्छा जाएगा।
आपको बहुत अभी आपके आसपास से ही समझाएंगे कि पेपर कैंसिल होगा, नहीं नहीं कोरोना वायरस है हो जाएगा, तो आप घबराइएगा मत। कोरोना होना नहीं होना बात की बात है, एग्ज़ाम पहली प्राथमिकता है। अगर कोरोना हो भी जाता है तो उसका अभी इलाज हो जाएगा, तो घबराइएगा नहीं। तो संविधान में आठवीं अनुसूची, इसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, इनको भी आप याद कर लेंगे। तो ये हुआ आपका पेपर थर्ड में क्या क्या पढ़ना है उसके था। और पेपर फोर्थ में देख लीजिए कि पेपर फोर्थ में आपका साइंस था, मैथ्स है, रीजनिंग है और पर्यावरण की जो भाग है। तो आप साइंस को बिल्कुल पढ़ लीजिए ही लीजिएगा, जो आप दसवीं का बुक है ओल्ड बुक, उसको आप पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा आप देखेंगे कि मैथ्स का टेंथ का बुक आप अभी से सॉल्व कर लीजिए। मैथ्स और साइंस आपका अभी तैयारी हो जाना चाहिए जितने भी जल्दी हो सके। और आपका जो सातवां पेपर है उसका तैयारी आप अभी कर लीजिए, क्योंकि उस समय आपको रिवीजन करने का टाइम नहीं मिल पाएगा, बहुत प्रेशर रहेगा एग्जाम हॉल में। तो ये था आपका थर्ड पेपर में, जिसका तैयारी आपको अभी से करनी पड़ेगी। और सातवें पेपर, इसकी भी तैयारी आपको अभी से करना पड़ेगा। जो लैंग्वेज वाला पेपर है और ऐसे वाला पेपर है, आप एग्ज़ाम टाइम भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत दिन हो गया आप भी लगातार पढ़ रहे हैं। अगला देख लीजिए पेपर जो फोर्थ है उसको देख लीजिए। पेपर फाइव में है आपका भारत एवं छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, भारत का भूगोल और छत्तीसगढ़ का भूगोल। तो छत्तीसगढ़ का भूगोल आप प्रीलिम्स में पढ़े हैं, उसको ही पढ़िएगा। पूरी फैक्ट बातें आप याद कर लीजिएगा। प्रीलिम्स निकाले हैं मतलब आपको पूरी बातें याद हैं, नहीं भी होगी तो भी चौवालीस दिन है, बहुत दिन है अगर पढ़ना चाहें तो, और नहीं पढ़ना चाहें तो भी बहुत दिन है, लेकिन आपको कंटिन्यू पढ़ना पड़ेगा। भारत के भूगोल में जितना टॉपिक है तो उसमें आप मुख्य मुख्य देख लीजिएगा जो प्रीलिम्स में पढ़े हैं। तो भारत का भूगोल और छत्तीसगढ़ का भूगोल, पिछले बार देखेंगे भारत का भूगोल थोड़ा क्वेश्चन बाहर से आया था, सिलेबस से ही था, लेकिन समझने लायक नहीं था क्वेश्चन। तो छत्तीसगढ़ का भूगोल आपका स्ट्रांग रखिएगा। इसके अलावा जो भारत की अर्थव्यवस्था है तो इसमें आपको परिभाषा पूछे जा सकते हैं। तो इसमें आप परिभाषा और डाटा, जिसमें 2011 की जनगणना आपको पता होनी चाहिए, जिसमें छत्तीसगढ़ की स्थिति और भारत की स्थिति दोनों को स्थिति आपको साथ ही साथ लेकर चलनी पड़ेगी। इसमें जो भारत के भूगोल में आप प्रमुख क्रांतियाँ क्रांतियाँ को पढ़ लेंगे, जो क्रांतियाँ हैं हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, इन सभी के बारे में आपको खनिज संबंधित क्वेश्चन आएगा, उनको भी आप पढ़ लीजिएगा, कहाँ भंडारण है, कितना उत्पादन होता है, इन सभी के बारे में। तो ये आपका पेपर फाइव के लिए था। इसी में आप देखेंगे पेपर सिक्स है, ये आपके लिए बिल्कुल नया था, प्रीलिम्स में आप नहीं पढ़ते हैं। तो इसमें जो थर्ड पार्ट है छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य, तो आप छत्तीसगढ़ सामाजिक परिदृश्य में जनजाति वाले पार्ट, इसको बहुत ही अच्छे से कंठस्थ याद कर लीजिएगा, जिसके अंतर्गत आपको जनजाति के बारे में बताना है और उनकी लोक कला एवं संस्कृति। आप सिलेबस पढ़े हैं और लगातार पढ़ते आ रहे हैं, फिर भी आपको अवगत करा देता हूँ कि इनसे आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, फैक्ट बातों को याद कर ही लीजिएगा। जितना आपका सब्जेक्ट मेंस में है, जो प्रीलिम्स में पढ़े हैं, सरसरी तौर पर बिल्कुल पढ़ लीजिएगा। मेंस कंफर्म है निकलेगा। इससे आप फैक्ट चीज़ों को वहाँ आपको भूलना नहीं है, फैक्ट चीज़ों का उल्लेख बहुत ही आवश्यक है। इसके बाद आपका जो है दर्शन शास्त्र और समाजशास्त्र, तो एग्ज़ाम टाइम तैयारी ना करके अभी तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि आपके पास केवल दो घंटे का समय रहेगा रिवीजन करने के लिए, क्योंकि ये जो छठवां पेपर है सेकंड टाइम में है, पहले टाइम में रहता तो आप तैयारी भी कर लेते, तो सेकंड टाइम में आप छत्तीसगढ़ सामाजिक परिदृश्य पढ़ लिए रहेंगे। आपको उस दो घंटे में नाश्ता वास्ता खाना पीना जो भी व्यवस्था रहेगा आप कर, को करना पड़ेगा। इसके अलावा माइंड को भी रिलैक्स देना ज़रूरी है। तो दर्शन शास्त्र और समाजशास्त्र इन दोनों की तैयारी अभी से कर लीजिए। और ना देख लीजिएगा, जब आप मेंस आंसर राइटिंग करेंगे संभवतः किंतु इन सभी का शब्दों का उपयोग जरूर कीजिएगा। और क्या बोलते हैं, सातों पेपर है तो सातों पेपर में जो कल्याणकारी विकासात्मक कार्यक्रम कानून है तो इसको तो आप पढ़े ही होंगे, छत्तीसगढ़ में है। तो जो सरकार की योजनाएँ चल रही हैं, छत्तीसगढ़ शासन की कल्याणकारी योजनाएँ, इनको आप पढ़ लीजिएगा, जिसके अंतर्गत अनेक कार्यक्रम थे। राजीव गांधी न्याय योजना था और दो अक्टूबर 2019 को जो योजना लागू हुई थी, इस सभी के बारे में देख लेंगे। इसी को गोधन न्याय योजना को यहाँ भी पूछा जा सकता है, तो इसको भी पढ़ लीजिएगा। और अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय खेल घटनाएं हैं, इसको हो सके तो आप पढ़ लिए होंगे। तो इसको देखिए, सातों पेपर आपको पूरे पूरे आपको पाँच बजे के बाद सुबह नौ बजे तक तक का टाइम मिलेगा, तो इसको अभी से तैयारी कर लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम के एक हफ़्ता पहले आप इन जो ये पेपर है, पेपर सेवेंथ, उसको छोड़ दीजिएगा। जितना तैयारी कर सकते हैं अभी से कर लीजिएगा, क्योंकि एग्ज़ाम अट्ठारह अक्टूबर को है, तो आप दस अक्टूबर को सातों पेपर की तैयारी छोड़ देंगे। दस पेपर के बाद मतलब ग्यारह पेपर, ग्यारह तारीख से ग्यारह तारीख से अट्ठारह तारीख के बीच आपको केवल इन जो ऊपर के छः सब्जेक्ट हैं, मतलब छः पेपर हैं, उनका तैयारी कर लीजिएगा। सातों पेपर की तैयारी आप दस अक्टूबर से पहले बिल्कुल कर लीजिए। रिवीजन करने के लिए आपके पास बीस अक्टूबर का टाइम रहेगा, पाँच शाम के पाँच बजे से सुबह के नौ बजे के बीच। तो ये आपका सातों पेपर का रणनीति था कि आप चवालीस दिन में कैसे तैयारी कर सकते हैं। तो आपको बता दूँ कि लैंग्वेज है और ऐसे है, यहाँ आप सबसे ज़्यादा इस अंक स्कोर कर सकते हैं, तो ये दोनों आपको छूटना नहीं चाहिए। फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ से आपको अच्छे स्कोर अंक मिल सकते हैं।
और देखिए, घबराइएगा मत कोरोना को लेकर, क्योंकि अगर कोरोना हो भी जाता है तो उसका इलाज है। एग्ज़ाम अच्छे से दीजिएगा और हो सके तो चवालीस दिन अपने घर जो जितने भी दोस्त वोस्त हैं, मोबाइल है, इन सबको छोड़ दीजिएगा। मोबाइल से पढ़ाई नहीं हो पाती है। और अगर आपको कुछ दिक्कत आती है, कुछ परेशानी आती है, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप में एसएमएस करते हैं अगर व्हाट्सएप यूज़ करेंगे तो। और कुछ भी नोट्स वोट्स चाहिए रहेगा तो बता दीजिएगा, कुछ किसी भी टॉपिक का आपको एग्ज़ाम टाइम प्रोवाइड कर देंगे। अगर आप इस साल मेंस दे रहे होंगे तो बिल्कुल हम नोट्स प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा, अच्छे से अच्छे तैयारी कीजिएगा। हमारे तरफ से CGPSC handwritten notes परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई है कि आपने प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस निकालने वाले हैं। तो हम हमारे तरफ से आपको एडवांस में है ऑल द बेस्ट. अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा, कोरोना से तो बाद में लड़िएगा, एग्ज़ाम लड़के पोस्ट लीजिएगा। कोरोना हो भी जाएगा तो फिर से बोल रहा हूँ, इलाज है, डरिएगा मत। साथ में आप जब जाएंगे तो मास्क, सैनिटाइज़र लेके चले जाइएगा। और पेन, पेन की बात करूँ तो पेन आप अच्छे से अभी से ख़रीद लीजिएगा। जो अभी से आप प्रैक्टिस कीजिए कि कौन पेन में आप अच्छे से लिख सकते हैं, ताकि वहाँ आपको कोई दिक्कत का सामना करना ना पड़े। और पेन को अच्छे से रख लीजिएगा, अच्छा जितना पेन रखना चाहें, तीन चार पाँच, एक ही पेन में लिखना है आपको। तो समय को विशेष ध्यान दीजिएगा, एक घड़ी अपने साथ रख लीजिएगा, पानी का बॉटल, पानी बॉटल रख लेंगे और सुरक्षित एग्ज़ाम देंगे। आपका एडमिट कार्ड आठ अक्टूबर को आ जाएगा, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा साइबर, साइबर कैब से कि आप एडमिट कार्ड निकलवा लेंगे। तो फिर से बोल रहा हूँ, CGPSC handwritten notes परिवार की तरफ से आपको ऑल द बेस्ट. धन्यवाद।